कप हालो स्टूरेंटस वैलकम बेक टू हिंदी मेरणे पर सबीबेक डे dazu का नाम सभी MR पर स्वागत है टोड देर पहले आपके वीडियो अप्लूड Moo Quin है बीए सेकिंडिर की हिंदी पेपर फस्ट की कहीं आपके पास एक भी पेपर नहीं था प्रिवेश का अभी बैक टू बैक मैंने आपको दो पेपर प्रोवाइड करा दिये हैं पेपर का नाम सभी को मालूम ही है गद्दे अर्म नाट्टे साहिते यहां थोड़ा गलत लिखा वाई है ना तो हंडेड नमबर का पेपर आता है सभी को मालूम है और यह वाला जो मैंने थोड़ देर पहले अपलोड किया था वह है में पेपर जो हुए थे वह वाला था और उसके बाद जेनी स्टूडेंट्स की बैक आई थी हिंदी में तो उनके लिए यह वाला पेपर था अब दोनों में हमें अंतर भी करना है और सिमलरिटी भी देखनी है कि दोनों में क्या क्या सिमलरिटी रही कोशन पूछने में अब यहां पर हम चलते हैं नेक्स्ट पेज पर आपके इसमें देखे पहला कोशन पूछा गया था सिल्वर वैडिंग कहानी से सिल्वर होता है उसके आथार पर आप में यह जो सिल्वर बैडिंग कहानी है उसमें क्या समस्या उठाई गई है जैनेरेशन गैप को ले और अर्थपुर्ण सामंजेस्थे पर विचार कीजिए ठीक है वहाँ आप से पुछा गया था नारी समस्या को लेकर पुनर्वईवा की समस्या को लेकर यहाँ पर आपसे पूछा लिया गया कि कथा वस्तू अभी यहां पर सीधा-जीधा क्या पुछ रहें आप से साराज पूछ रहे हैं और इतिहास और कल्पना के माध्यम से आपको वो चीज दिखानी है समस्या नाटक की संकलपना को सफ़्ट करते बसंत्रितू का नाटक एकांगी का विवेचन कीजिए ठीक है तो ये एक समस्या नाटक है बसंत्रितु का नाटक है अब किस तरह के होते हैं समस्या नाटक ठीक है तो उसमें हमें पहले समस्या नाटक के बारे बताना है किस तरह के होते हैं फिर बसंत्रितु के नाटक नाम एकांकी से उसके रिलेटिट करके हमें आंसर को अपलाई करना है नेस्ट額शन है जजी से त्याँ पत्र परमोद दे देता है प्रंधु असत्य से एक के बाद एक त्याँ क्था पत्र मरनाल देती है इस कथन के अलोक में त्याँ पत्र पन्यास की कथा वस्तु पर विचार कीнит जह reconsider है हमें अथावस्तु में पूरा सारांश लिखना होता है ठीक है चलिए आगे चलते हैं नेस्ट वोशन पर आपके यहां पर पांच आपके लेंदी कोशन के कंप्लीट हो चुके हैं आगे चलिए देख लेते हैं शोट कोशन में किस तरह के कोशन आप से पूछे गए पांच नंबर का होता है आठ कोशन होते हैं अब देखे यह प्रशन आपका आ चुका है साहिते की परिवाशा की सार्थक्ता पर विचार कीजिए तो बिल्कुल सही जो मैंने आपको अभी अप्लोड की है वीडियो वहां से इसको आप एक्स्प्लेन कर सकते हो चलिए आगे चलते ह आपके देखे सकेंड कोशन कामदम के पंच बानों में अरविंद अशोक निलब तलो और आमर मंजरी में से पहले चार को आचारे हजारी परसाथ दिविदी ने अपसरा जाती के पुश्प क्यों कहा है अगर आप ये निबन पढ़ लिया होगा आपने तो आपने देखा हो पिर वहां से देखे इसका अंसर किस तरह से आप अपलाई कर सकते हैं नेस्ट कोशन है निंदा का उद्गम ही हींता और कमजोरी से होता है इस कथन का आश्ये इस पस्ट कीजिए तो निंदा रसे लिया गया है और यहां पर बताया गया है कि जब हमारे अंदर निंदा आज हिंता आ जाती है और हम अपने दिमागी रूप से हम हर तरह से अपने अंदर कमजोरी महसूस करते हैं तो इसको आप देखिए लाइन दी गई है आप पढ़ोगे तभी मैं कहते हूं कि सारा कुछ एक बार सारा सो जरूर पढ़िए उससे क्या होगा कल यह देखती हूं यह वा सूखी डाली एकांके में वर्ट वरक्ष की स्पात्र का प्रतीक है और क्यों कारण सही समझाईए अब पूरा जो एकांकी है इसी पर आधारित है सूखी डाली क्या बताया गया है कि जब एक वरक्ष होता है चाहिए वो वर्ट वरक्ष हो चाहिए हमारा जो परिवार होता ह वरक्ष था बड़ा सईक्त कि तर्य तरह होता है। इसी प्रकार से परिवार भी होता है। तो यह पेड़् से अलग होने पर सुख जाती है। तो उसका क्या अस्तित्त। एक सूखी डाले की तरह हो जाता है तो इस से कांगी के माध्याम से यही सब बताया है और कारण बताने हैं साथ में है ना चले आगे चलते हैं अब घर का फालतू समान अलमारियों के पीछर पलंग के नीचे चुपाया जाने लगा तभी सामनात के सामने सासा अर्चन खड़ी हो गई मा का क्या होगा इस वाक्या के आलोग में चीपकी दावत कहानी की केंद्रे विशेवस्तू को इसपस्ट कीजिए अब देखिए प्रशन रिपीट हो चुका है लेकिन वहां पर किसी और तरीके से पूछा गया कि जो व्रधावस्ता होती है उसकी सबस्या को आप बत अब इतने बड़े बड़े प्रशन यहां पर पूछे गए हैं तो आप सोचोगे क्या पूछ रखा है यह प्रशन कितने खतरनाक है लेकिन नहीं यह बहुत इजी है पस थोड़ा सा आपको समझने की और ध्यान देने की जरूरत है जिन लोगों के बाल बच्चे नहीं होते गर परिवार नहीं होता है उनके रिटायर होने के बाद जो हुआ होगा से भी हो जाती है सिल्वर वैडिंग कहानी के इस वाक्या का क्या भी पराय है अब सिल्वर वैडिंग में से ही आप से दो कोशन यहां पर पूछ ले गए तो अच्छे से इसको पढ़ लीजेगा पू हां की वैठा कता है इस वात को तर्क और धारन देकर समझाए अब जैसे हल्कों की अपनी जमीन थी लेकिन वह किसान था लेकिन अपनी जमीन पर वैठान बनकर रह जाता है तो ऐसी ही कई किसान ऐसे हैं जिनकी व्यता कता प्रेम चंद जी ने भी लिखी है पूस की रात के साथ साथ उन्होंने और जंगे भी वो बाते लिखी हैं तो आप वहाँ से भी वो उठा सकते हो और तरकवरधारण उनके दे सकते हो पढ़ना बहुत जरूरी है एक्जाम टैम पर ही आप पढ़ते हैं उससे क्या होता है फिर आप गड़बड़ा जाते हैं अब देखे एट कोशन रामगुप के किन दुर्गणों के कारण धुरू सामनी उससे विवा विच्छेद करने का निर्ना लेती है इस पस कीजिए अब साब बारी की से देखने की जरूरत है अब आते हैं आपके जो बैक पेपर हुआ था वहां पर भी आपके ऑब्जेक्टिव टाइप जो पूछे गए थे वो भी वन लाइनर ही पूछे गए थे ठीक है अब इस वार नहीं कह सकते कि वन लाइनर आएंगे या मिसी क्यू बेस आएंगे तो मुझे लगता है ओप्शन आने ही चाहिए चले देखते हैं कैसा आपका पेपर आता है किनी तीन लली तिनी बंद कारों के नाम लिखिए मांसर वा किस लेकर की कहानियों का संग्रा है प्रेम चैंजी का जैस शंगर परसार रचीत किन तीन कहानियों के नाम लि आता है यह वाक्या कोशी के घटवार में आता है अंतिमावाज कहानी में माने अपनी अंतिम इच्छा क्या अव्यक्त की है आगे चलते हैं सिल्वर वैडिंग शादी के कितने वर्ष की सालगिरा पर मनाई जाती है अब देखिए कितना डीपली कोशन इन्होंने पूछा कि कितने वर्ष जब आपने पढ़ी ही नहीं तो आपको पता ही नहीं होगा कितने वर्ष तो इसलिए डीपली कोशन पढ़ते रहना चाहिए चलिए नैस कोशन देख लेते हैं पूसकी रात कहानी में हलकु के कुत्ते का क्या नाम होता है चोखरी कस्बे में गोली कांड की समाचार पत्रों के माध्यम से खबर के साथ ही कोंजी एक अन्या कवरी लोग तक उस दिन पहुँची थी नैस कोशन नाम कुमार वर्मा द्व लेवस में हैं संगत नाटक कार त्यानेदी के तीन उपन्यासों के नाम लिखिए एक आपके इस लेवस में हैं त्याक पत्र दो डाल दीजिएगा विशाग दत के नाटक देवी चंदर गुथ में ध्रूम सामनी का नाम क्या है ये प्रशन आया है आपके लिए खतरनाक वा चलेंगे इसलिए इनके आज़र नहीं दिये हैं आप सर्च करिए उससे क्या होगा आपके और ग्यान बढ़ेगा तो प्रिम्चंद की परारम में कहानियों के नाम लिखिए नई कहानी आंदोलन से जुड़े कुछ कहानी कारों के नाम लिखिए ठीक है 15 कोशन आप तक रहे हैं गुंपिर का मतलब गुमा कर आपसे पूछे जाएं कि टॉपिक वही हैं जो तयार कराए गए हैं तो अच्छे से ध्यान दीजिए चीजों को पकड़नी कोशिश कीजिए और लाइक तो करी दीजिए और शेयर कर दीजिए फटा-फट और कमेंट बोस में कमेंट कर दीजिए वीडियो कैसी लगी आपको